जनजन की आवाज को दिलो तक पहुचाने में हर खबर को रखती है निशाने में कोई कसर ना छोड़ती सच को ठाने और जूट को दबाने में जिहां आपका प्यार और विश्वास ही रंग लाता है BNB को नंबर वन न्यूस चैनल बनाने में नमस्कार मैं हूँ पूर्वीराय और आप देख रहे हैं BNB की लेटेस्ट खबरे आईए रुख करते हैं खबरों की और नीट्स गिरेडी के द्वारा वेंगाबाद प्रखंड के प्रखंड कार्याले परीसर के प्रात्मिक विद्याले में स्वाभिवान प्रोजेक्ट येरोपियन यूनियन के सहयोग से नीट्स संस्थान नौ जिलो में कारे करेगी जिसका शुभारम वेंगाबाद प्रखंड में अधिकारियों द्वारा दीप प्रज्वेलित कर किया गया कारेक्रम में बीपी ओ, रीना कुमारी, पंचाच सचीव, सीमा कुमारी, रोजगार सिवक, बिनोध कुमार, समाद सेवी, बालिश और यादो, वाड़ सदस्य, गोविंद तुरी, रमेश बेसरा, रमेश मंडल, श्रम, रोजगार सिवक के अलावा, नागीश और प्रसाद मंडल, नकुल मंडल, पपू मंडल समेथ काफी संख्या में मौजूद थे लो, कारेक्रम का सफलता पूरवक आयो, जन नीट्स संस्था के अंकुर पारस के द्वारा किया गया, उन्होंने कहा किया संगटित मजदूरों को रोजगार भी हमारी संस्था मुहाया कराएगी, आईए देखते हैं और क्या कहां, तो फिर बने रहें BNB से, और देखते रहें कब कहां और कैसे, क्योंकि BNB सच हे तो बोलेगा, जय हो, जय हैंदु सत्यमे, जय तेवन देमात्रम। जिसके तहत वो अपना रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और Employers, Employee को रोजगार प्रुवाइड करा सकते हैं, और सारकारी योजनाओं की भी सूचना उस पे आपको मिल सकते हैं, 24 गंटों सातों दिन, एक Call Center, Head Office based डवलप किया गया है, जिसमें एक Number दिया गया है, इस पे आप Number आसी और असंगठित मज़ूर थे, जो कि अपने घर वापस आ गया और बेरोजगारी और भुखमरी की समस्या से जूज रहे थे, उनको नियरभाइ होम टाउन में किस सरह से रोजगार मोया कराया जा सकते हैं, कैसे रोजगार मोया होगी आपके निट्स सुवेमान के माधि इंप्लॉयर्स भी हमारे साथ जुड़े होगे, जिनको MSME कहते हैं, डिस्टिक लेवल पे, वो एंप्लॉयर्स डाइरेक्ट तुस एप्लिकेशन के थूरू एंप्लॉयर्स को कनेट कर रहे हैं, उनके स्किल्स के हिसाब से, क्या सुबना हो आपका? अंकुर पारस. ना पड़ेगा भटकना, फेक, शेयर और व्यूस पर क्योंकि क्या, कब, कहा, कैसी की, सबसे 30 और 60 कवरेज मिलेगी आपको BNB All India News पर. हर खबर को आप तक पहँचाने से पहले खरे सोनी की तरह तौलेगा, आप बने रहें BNB All India News के साब, क्योंकि BNB सच है तो बोलेगा.